नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन कैट सिक्स में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार में जो वैकेंसी आने वाली है दोस्तों विद्यालय सहायक और परिचारी को लेकर, ये कैसी वैकेंसी है इसके बारे में सारा अपडेट मैंने सुबह में आपको दिया भी था। तो बहुत सारे छात्रों का यहाँ पे मैसेज आया, कमेंट आया, मेल भी आए बहुत सारे लोगों का, तो इस पर मुझे वीडियो दोबारा बनाना पड़ रहा है। तो इसमें बहुत सारे छात्रों का पूछना था कि ये भैया हम जो अनुकंपा वाले हैं उनको क्या फ़ायदा होगा यहाँ पे, उसका क्या मतलब लाभ मिलेगा उन छात्रों को। तो देखिए, विद्यालय सहायक और परिचारी की जो वैकेंसी है ये अनुकंपा में ही नौकरी निकाली गई है। मैं आपको सुबह ही बता रहा था इस चीज़ को, जो नियमावली में चेंज हुए हैं, बदलाव हुए हैं, इसमें क्या-क्या अपडेट है वो सारे शर्त नियम में जो है मैं एक बार फिर से आपको दिखलाने वाला हूँ और यहाँ पे इसके बारे में सारा डिटेल यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा सारी जानकारी के लिए और पल पल की अपडेट के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों, जो भी छात्र इसको आवेदन करने वाले हैं, जी हाँ, वो ही खासकर जो कि अनुकंपा पर उनको ये नौकरी मिलने वाली है। दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं इस सर्कुलेशन में जो भी अपडेट किया गया है इस नोटिस में, यहाँ पे क्या अपडेट है यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए ये जो अपडेट है ये राज्यकृत माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय प्रोजेक्ट कन्या माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालय शिक्षित कर कर्मी और लिपिक चतुर्थ वर्गीय कर्मी जो भी ये पोस्ट थे, इन सभी पोस्ट पे पहले क्या होता था कि सभी बहाल होते थे, मतलब कि जो अन्य छात्र छात्राएं थे जो कि बाहर से भी अप्लाई करके यहाँ पे आवेदन करके और इन सभी ग्रुप डी के पोस्ट तक के लिए आवेदन कर लेते थे, यानी कि जो पोस्ट था लगभग क्लर्क के टाइप का पोस्ट था जो कि स्कूल्स में आपको दिए जाते थे ये पोस्ट। लेकिन अब इन सभी पदों को हटा दिया गया है। जी हाँ, अब इसको हटा दिया गया है। अब इसकी जगह पे दो पोस्ट रहेंगे और इनका जो सैलरी है वो लगभग इनसे बहुत कम कर दिया गया है। पहले जो सैलरी था इसका करीब पच्चीस तीस हज़ार इनके हाथों में सैलरी बनती थी, जो कि यहाँ पे एक शिकायत होती थी शिक्षकों की कि हमारी सैलरी बढ़ाई जाए। क्यों? क्योंकि प्यून के और क्लर्क के जब नौकरियों की सैलरी इतनी है तो हमारे कम क्यों है? तो राज्य सरकार ने क्या किया कि इनकी सैलरी को ही कम कर दिया। तो यहाँ पे देखिएगा, मैं आगे आपको बताऊंगा इनकी सैलरी सोलह हज़ार पाँच सौ और बारह हज़ार के समथिंग कर दी गई है। मैं आपको दिखलाऊंगा अभी इनके बारे में। तो ये जो दोस्तों वैकेंसी निकाली गई है पंचायती राज संस्थान और नगर निकाय संस्थान के माध्यम से नियोजित होगी और जो भी नियोजन के आधार पे जिनके माता-पिता जो शिक्षक थे यहाँ पे और वो अब नहीं रहे, उनके मरणोपरांत जो उनकी नौकरियाँ लगती हैं अनुकंपा के आधार पे, उन सभी छात्रों को यहाँ पे अब कौन सा पोस्ट मिलेगा, तो सहायक का पोस्ट मिलेगा और परिचारी का पोस्ट मिलेगा। अब मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ कि सहायक का पोस्ट और परिचारी का पोस्ट जो है यहाँ पे दोस्तों उनको मिलेगा जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्थ पास है यहाँ पे और बीएड नहीं किया है, ना ही कोई एसटीईटी पास किया है, तो उनको ये पोस्ट मिल सकता है अनुकंपा के आधार पे, ठीक है। लेकिन अगर जो छात्र यहाँ पे मान लीजिए कि किसी के फादर हैं वो डेथ कर गए हैं और वो शिक्षक थे और उनका जो पुत्र है या पुत्री है जो भी उनके बिहाफ में जॉब ले रहा है अनुकंपा पे, या उनकी पत्नी है जो भी, तो वो अगर टीईटी या फिर आप या सी टेट या फिर एस टेट देकर और बीएड कर रखा हो, यानी कि पात्रता यहाँ पे फॉलो कर रही हैं या कर रहे हैं जो भी, तो उन्हीं को ये नौकरी एज ए टीचर लग सकता है इनके जगह पे, अनुकंपा पे। लेकिन यहाँ पे क्या होगा कि जो छात्र यहाँ पे सिर्फ मान लीजिए कि ट्वेल्थ में ही है कोई, तो उनको क्या यहाँ पे सहायक का, और जो टेंथ में है वो जॉब करना चाहते हैं उनकी जगह पे अनुकंपा के आधार पे, तो उनको परिचारी का पोस्ट मिल सकता है। तो जिसके लिए ये सारा जो है क्राइटेरिया मेंशन किया गया है कि आपको थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर वगैरह का भी। और ये जो है जो सारे पोस्ट हैं, चारों के चारों जो पोस्ट ख़त्म किए गए हैं, इसको 31 दिसंबर तक ख़त्म कर दिया जाएगा और 31 दिसंबर के बाद विद्यालय सहायक और विद्यालय परिचारी के रूप में नियोजन की प्रक्रियाएं यहाँ पे हो पाएंगी। अब यहाँ पे बहुत सारे छात्रों का जो मैसेज आ रहा था अनुकंपा वाले छात्रों का, तो उनके लिए ये वीडियो मैं बना रहा था और ये सारा डिटेल यहाँ से आपको मैं अब दे चुका हूँ। बाकी सारा डिटेल आप पाँच नंबर पारा में और छः नंबर पैरा में पढ़ सकते हैं। और ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको शेयर कर दूंगा दोस्तों, कहाँ पे, तो आपके, जी हाँ दोस्तों, आपके टेलीग्राम पे। तो टेलीग्राम का जाके ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे मैं आपको ये सारा पीडीएफ शेयर कर दूंगा, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड करके आप पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये जो अनुकंपा के आधार पे ही सहायक और परिचारी की नौकरियां मिलेगी, ये आप जान लीजिए यहाँ पे। और यहाँ पे अपडेट दे दिया गया है कि अब वो छात्र जो कि मतलब फ्रेशर वाले छात्र आवेदन करते थे, उनको अब यहाँ पे नौकरी नहीं मिलेगी, ठीक है। जो फ्रेशर हैं वो आवेदन नहीं कर सकते, मतलब कि जो नए छात्र लोग हैं वो आवेदन नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ अनुकंपा वाले ही नियोजन करेंगे, यहाँ पे नियोजन की प्रक्रिया में भाग लेंगे। और आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये जो नियोजन की प्रक्रिया होंगी, ये नियोजित शिक्षक ही इनको रिक्रूट करेंगे। जैसे कि अभी नियोजन छठे चरण का चलेगा, उसमें जो लोग रिक्रूट कर रहे हैं वही लोग यहाँ पे इनको रिक्रूट करेंगे। तो ये एक अपडेट है दोस्तों इस नोटिफिकेशन के जरिए। तो ये नोटिफिकेशन मैं आपको भी शेयर कर दे रहा हूँ, आप भी इसको देख लीजिए, पढ़ लीजिए। और यहाँ पे सारा डिटेल सुबह में मैंने आपको दिया था, उसमें ये बोला था कि फ्रेशर भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अब मेंशन किया गया है दोस्तों, क्योंकि वो पीडीएफ मैं नहीं दे पाया था आप लोगों को, लेकिन यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है कि इस जो पद को हटाया गया है, चारों पदों को, इसी के पद के आधार पे सहायक और परिचारी का पद निकाला गया है यहाँ पे, और इसी के पद पे ही आपका सिर्फ आवेदन लिया जाएगा। किससे, तो जो अनुकंपा के आधार पे यहाँ पे आवेदन करेंगे। तो आप समझ गए यहाँ पे अनुकंपा पे किसकी नौकरी लगेगी, जिनके जो आश्रित हैं, मतलब जिनके माता पिता अभी शिक्षक थे वो नहीं रहे और उनकी जगह पे उनको नौकरी लगेगी। और उनको नौकरी शिक्षक एज ए टीचर कैसे लग सकती है, तो उनके पास पात्रता होनी चाहिए, एस टी टी पास और बी एड क्वालिफाई होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए, तभी वो टीचर बन सकते हैं। लेकिन अगर वो यहाँ पे दोस्तों, जी हाँ, ट्वेल्थ पास हैं तो सहायक की नौकरी मिलेगी, जिसके लिए उनको सैलरी यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है, सोलह हज़ार पाँच सौ की सैलरी मिलेगी वहाँ पे। और अठारह वर्ष से कम उम्र नहीं होना चाहिए उनका, अधिक ही होना चाहिए उम्र, उससे अधिक ही होना चाहिए, अठारह से ऊपर होना चाहिए। और ये देखिए, ये अनुकंपा के आधार पे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, इनकी जो सैलरी है उसका क्या बात कहा गया है, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये ये सोलह हज़ार पाँच सौ का और यहाँ पे पंद्रह हज़ार दो सौ परिचारी के लिए है और हर साल इनको पाँच सौ और चार सौ रुपये इन दोनों को क्रमशः दिया जाएगा बढ़ोतरी करके, ठीक है। तो ये हर साल इनका बढ़ेगा पाँच सौ सहायक का और चार सौ परिचारी का। तो ये एक अपडेट था दोस्तों यहाँ पे। और जो भी आपका नियोजन होगा आप सभी छात्रों का जो अनुकंपा के आधार पे यहाँ पे आवेदन करेंगे, इसके लिए पाँच गुना छात्रों को यहाँ पे लिया जाएगा टोटल वैकेंसी का, अगर टोटल वैकेंसी जितनी होती है, और उनको ही नौकरी यहाँ पे दी जाएगी। तो ये कुछ नियमावली में फिर बदलाव कर दिए गए हैं यहाँ पे। तो अब वो छात्र जो फ्रेशर हैं वो आवेदन नहीं कर सकते हैं। ये एक बड़ी अपडेट थी जो कि मैंने आप तक इस वीडियो को शेयर कर दिया है फिर से यहाँ पे। तो अब ये जो नया पीडीएफ है ये आपको मैं शेयर कर रहा हूँ आप तक, ठीक है दोस्तों। तो आशा करते हैं कि आप लोग इस वीडियो को, पीडीएफ को देखेंगे और पढ़ेंगे। और यहाँ पे ये अपडेट जिसके लिए है मैंने आपको बता दिया। कोई भी डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं, कोई भी डाउट होता है तो। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और यहाँ पे अब एक तो हो ही गया है कि क्लियर हो गया आपको, जो भी छात्र हैं यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछ रहे थे हमसे मैसेज करके उनको क्लियर हो गया होगा। अब आप लोगों को जो भी डाउट रहता है तो यहाँ भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो ये एक बुरी खबर है, जो छात्र फ्रेशर थे उनके लिए चारों पोस्ट यहाँ पे बंद कर दिया गया है, शिक्षेतर का, लिपिक का और यहाँ आदेशपाल का, ये सारा का सारा पोस्ट जो है जो क्लर्क लेवल का था बंद हो गया है। अब जो पोस्ट होगा आपका वो अनुकंपा के आधार पर सहायक और परिचारी का होगा, ठीक है, और सिर्फ और सिर्फ अनुकंपा वालों के लिए ही ये होगा, ठीक है। धन्यवाद।